जय श्री कृष्ण दोस्तों। गैया प्यारी मैया प्यारी, कान्हा को है प्यारी राधा, माखन मिश्री भोग ना है 56 भोग भी आधा। जी हाँ दोस्तों, माखन मिश्री कान्हा का सबसे प्रिय भोग है, तो वो कैसे हो सकता है कि हम आपको ना सिखाएं। जिस दिन हम माखन मिश्री का भोग बना रहे थे और माखन जब हमने निकाल लिया तो मन में बार बार ख्याल आ रहा था कि इसको किसी कांच के या स्टील के बर्तन में रखने का मन नहीं है, कोई अच्छी सी चीज़ अगर मिल जाती इसको रखने के लिए तो कितना अच्छा होता। और आपको तो पता ही है पिछले काफ़ी महीनों से लॉकडाउन चल रहा है, बाज़ार जाने का तो मतलब ही नहीं है। बस मन में यही ख्याल चलते चलते किसी काम से अलमारी खोली और पता नहीं कहाँ से एक छोटी सी मिट्टी की मटकी सामान में से बाहर झांक रही थी। मतलब ऐसा लगा कि लड्डू गोपाल स्वयं ही चाहते हैं कि तुम परेशान मत हो, तुम्हें सोचना नहीं पड़ेगा कि मेरा भोग किस में रखना है, मेरा माखन मेरी मिश्री किस में रखनी है, ये लो तुम्हारे लिए ये मटकी लेके आ गया हूँ। तो वही मटकी में हमने इस माखन मिश्री भोग को रखा और भगवान को अर्पण किया। तो चलिए देखते हैं कान्हा की प्यारी माखन मिश्री भोग कैसे बनाना है।
आज हम बनाएंगे कान्हा की प्यारी माखन मिश्री। इसके लिए हमें चाहिए मलाई, बर्फ़, मिश्री के दाने और तुलसी दल और एक गिलास ठंडा पानी। इसके लिए हम मिक्सी का थोड़ा बड़े वाला जार लेंगे और उसके अंदर अपनी मलाई और पानी को डालकर चलाएंगे। थोड़ा सा चलाने के बाद ही आप देखिए इसमें से हमारा मक्खन जो है बिल्कुल इस तरीके से अलग हो जाएगा। अब इसको अपनी चम्मच की हेल्प से एक कटोरी में निकाल लेंगे और उसको अगर आप चाहें तो एक दो बार सिंपल पानी से धो सकते हैं। ये हमारा माखन निकल गया। इसके ऊपर अब हम डालेंगे अपने मिश्री के दाने और तुलसी दल। माखन मिश्री का ये भोग हमारे लड्डू गोपाल जी का सबसे प्रिय भोग है, तो इसलिए इसे भोग में ज़रूर शामिल करिए। तो लीजिए, ये हो गई कान्हा की प्यारी माखन मिश्री।
जब हम इस भोग को बना रहे थे और शूट कर रहे थे और फ़ोटो शूट करने के लिए हम रोज़ ही बाहर से फूल पत्ते वगैरह तोड़कर अपने चीज़ों के आसपास बिछाकर उनकी फ़ोटोग्राफ्स लेते थे। उस दिन भोग बनाते बनाते ही मन में बार बार ये ख्याल आ रहा था कि इतनी तेज़ बारिश है, कैसे होगा। फिर भी भोग बनाते रहे बनाते रहे। फिर लगा कि कोई बात नहीं, चलो बारिश है फिर भी फूल तो तोड़ना ही है, काम तो पूरा करना ही है। और जैसे ही हमने कमरे के बाहर कदम रखा फूल तोड़ने के लिए, अचानक से बारिश बंद।
मतलब अंदर से ऐसा लगा कि कहीं ना कहीं वाकई भगवान ने सुन ली और उन्होंने बारिश बंद कर दी। जाके फूल तोड़ के हम वापस ले आए। उसके बाद अपना काम करने लगे और अंदर पैर रखते ही वापस बारिश शुरू। इसे आप भगवान का चमत्कार नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे। दोस्तों, आप वृंदावन गए होंगे, आप में से बहुत लोग तो गए ही होंगे। और वृंदावन की तो गली गली में लस्सी, पेड़े, यही सब चीज़ें, कान्हा की प्यारी प्यारी चीज़ें मिलती हैं। फल सब्जी मेवे मिठाई से भरे थाल के थाल, फल सब्जी मेवे मिठाई से भरे थाल के थाल, कान्हा का मन मोह लेती है पेड़ा लस्सी गोपाल। आपने सुना है पेड़ा लस्सी के बारे में? नहीं सुना तो आगे वीडियो में देखिए।
गोपाल पेड़ा लस्सी बनाने के लिए हमें चाहिए गाढ़ा दही, थोड़ा सा मावा, कुछ आइस क्यूब्स, थोड़ी पिसी हुई चीनी, थोड़ा सा इलायची पाउडर। सबसे पहले दही और पिसी चीनी को मिक्सी में डालकर चला लेंगे। थोड़ी सी पिसी चीनी छोड़ेंगे, थोड़े से आइस क्यूब भी मिक्सी के जार में डालेंगे और इससे हम अपनी मीठी लस्सी बना लेंगे। अब हम अपने मावे में थोड़ी सी बची हुई चीनी और थोड़ा सा इलायची पाउडर डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके छोटे छोटे से गोल गोल पेड़े बना लेंगे। ये देखिए, बहुत छोटे छोटे से हमें इसमें पेड़े बनाने हैं। अब किसी ग्लास या कुल्हड़ में सबसे पहले हम अपने पेड़े डालेंगे और उसके ऊपर अपनी ठंडी लस्सी डाल देंगे। ऊपर से थोड़े से कटे मेवे भी डाल सकते हैं। ये हो गई हमारी गोपाल पेड़ा लस्सी भोग के लिए एकदम तैयार।
भोग से जुड़ी हुई एक और बात आपसे शेयर करना चाहती हूँ। एक दिन भोग बनाते बनाते जिस चीज़ से हम शूट करते हैं, मतलब tripod या सेल्फी स्टिक, अचानक से वो टूट गई। बाहर इतनी बारिश, लॉकडाउन का समय, और अगर ऑनलाइन भी ऑर्डर किया जाए तो भी आजकल बहुत लेट हो रही है डिलीवरी। मन एकदम परेशान हो गया कि अब कैसे काम होगा। एक दो वीडियोस में आपने देखा भी होगा हमारा कैमरा थोड़ा हिलता डुलता सा भी नज़र आ रहा है। बहुत परेशान हुए कि कैसे होगा काम अब आगे, ये तो बिल्कुल बाधा ही पड़ गई है काम में। पता नहीं कैसे अचानक एक फ्रेंड का फ़ोन आया, और ऐसा भी नहीं है कि उससे कोई बहुत बातें होती रहती हूँ या जो रोज़ ही फ़ोन आता है, पता नहीं कैसे उनका फ़ोन आ गया। और क्योंकि मैं इतनी परेशान थी तो मैंने उनसे बोला कि आपके पास सेल्फी स्टिक है क्या? और वो तुरंत बोली कि हाँ, मेरे हाथ तो दो दो हैं, बल्कि एक हमारी यूज़ भी नहीं हो रही, और कोई बात नहीं, मैं आपके यहाँ भेज दूँगी। मन अंदर से इतना खुश हो गया, लगा जैसे कान्हा जी ने ही उन्हें इशारा करके कहा हो कि मेरा काम है, रुकना नहीं चाहिए, और उन्होंने मुझे फ़ोन कर लिया।
ऐसे कहीं प्यारे प्यारे अनुभव हुए हैं जो जब स्वयं को होते हैं तभी पता चलता है कि हाँ, एक शक्ति है जो हम सबको चला रही है। चलिए अगली वीडियो देख लेते हैं। अभी हमारा खाने में गोविंद रायता रहता है, वो सीख लेते हैं।
गोविंद रायता बनाने के लिए हमें चाहिए दही, उबला आलू बारीक कटा हुआ, एक कद्दूकस किया हुआ खीरा, सेंधा नमक, काली मिर्च, भुना जीरा पाउडर और ये व्रत की हरी चटनी। सबसे पहले हम अपनी दही को इस तरीके की छलनी से छान लेंगे। दही थोड़ा गाढ़ा हो तो अच्छा रहेगा। उसके अंदर हम अपनी ये व्रत की हरी चटनी अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसमें अपना आलू, कद्दूकस किया हुआ खीरा और अपने सारे मसाले मिलाकर अच्छे से मिक्स करेंगे। उसके बाद हम इसे एक बाउल में निकाल लेंगे और ये हमारा गोविंद रायता भोग के लिए तैयार है।
इस पूरे 56 bhog के दौरान कई बार ऐसा भी हुआ कि शूट के समय तबीयत ने साथ नहीं दिया। मेरी तो गर्दन में बीच में 2 दिन इतना दर्द रहा कि मैं गर्दन को ऐसे और ऐसे भी नहीं कर पा रही थी। उस वक्त भी यही लगता रहा कि कैसे होगा ये काम पूरा, पर फिर भी हिम्मत करके यही सोचा कि चलो कोई बात नहीं, जितना भी होगा थोड़ा थोड़ा, जितना उनकी कृपा होगी उतना हम करेंगे। लेकिन सच में जैसे ही काम करने के लिए बैठती थी, अपना दर्द भी भूल जाती थी और सब काम उनकी कृपा से बहुत ही आसान होते चले गए। श्याम प्रेम का प्याला पीकर हो जाऊं मतवारी, श्याम प्रेम का प्याला पीकर हो जाऊं मतवारी। चलिए सीखते हैं भोग के लिए बनाना चावल बनवारी।
चावल बनवारी बनाने के लिए हमें चाहिए सामक के चावल। इनको हमने अच्छी तरह 2-3 बार धोकर 2 घंटे के लिए पानी में भिगो दिया है। एक आलू बारीक कटा हुआ, घी, जीरा, काली मिर्च पाउडर, सेंधा नमक, थोड़ा सा धनिया पाउडर, अदरक, हरी मिर्च, हरा धनिया। अदरक ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहें तो ना डालें। लौकी कद्दूकस की हुई, नींबू का रस और जितना हमारा सामक का चावल हमने लिया है उससे 3 गुना पानी हम लेंगे। सबसे पहले हम कुकर में अपना घी डालेंगे। घी के गर्म होने के बाद हम उसमें जीरा डालेंगे, हरी मिर्च और अदरक भी डाल देंगे। थोड़ा सा भूनेंगे इसको।
उसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। आप 3 की जगह 4 गुना पानी भी ले सकती हैं अगर आपको थोड़े पतले चावल पसंद हैं तो, नहीं तो 3 गुना पानी बहुत रहेगा। उसके बाद हम इसमें अपना कटा हुआ आलू और लौकी डाल देंगे और सारे के सारे मसाले भी डाल देंगे। सब कुछ डालने के बाद थोड़ा सा हरा धनिया और अपने चावल भी इसमें मिला देंगे। ये सब मिलाने के बाद इसको अच्छे तरीके से चलाएंगे और इसका ढक्कन लगाकर इसको 2 सीटी हम दे देंगे। ये हमारी सीटी आ चुकी है। कुकर के सीटी खुलने तक इंतज़ार करेंगे और ये देखिए, ये हमारे सामक के चावल एकदम खिले खिले बिल्कुल तैयार हैं। इनको अब हम एक बाउल में निकाल लेंगे। थोड़ा सा घी और धनिया पत्ती डालेंगे और ये हमारे भोग के लिए सामक के चावल तैयार हैं।
56 bhog का हमारा संकल्प पूरा हो गया। पूरी 56 चीज़ें भोग के लिए हमने आपको 6 वीडियोस में करके दी हैं। आशा करती हूँ कि ये सब चीज़ें आपके लिए बहुत लाभदायक होंगी। और एक चीज़ जो मैंने आपसे अपनी इंट्रोडक्टरी वीडियो में भी कहा था, वो मैं फिर से कहना चाहती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि आप 56 ही चीज़ बनाएं या 11 ही बनाएं या 21 ही बनाएं। अगर आपका मन है, अगर आपका एक भोग बनाने का भी मन है, तो आप दिल से उसे बनाइए। भगवान सदैव भाव के भूखे होते हैं। जितने प्रसन्न वो 56 bhog से होंगे, उतने ही आपके एक भोग और आपके भाव से हो जाएंगे। अगर 4 लोगों ने भी हमारी वीडियोस देख के भोग बनाया तो सच मानिए हमारा ये प्रयास सफल रहा।
आप लोगों को वीडियोस अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ इन्हें लाइक और शेयर करिए। जन्माष्टमी आ रही है, जन्माष्टमी पर बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता कि फलिहारी क्या भोग बनाएं, ऐसे में ये वीडियोस उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती हैं। वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करिए। आपने कुछ भोग बनाए हैं तो हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए हमारे फेसबुक पेज और हमारे इंस्टाग्राम आईडी पर, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज इस 56 bhog का काम पूरा करने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है जैसे कुछ छूट रहा है, पर काम तो काम है, एक ना एक दिन तो ख़त्म होना ही होता है। जल्दी ही मिलेंगे क्राफ्ट की नई वीडियोस के साथ। जन्माष्टमी आने वाली है, जन्माष्टमी के लिए कुछ अच्छी अच्छी चीज़ें ज़रूर बनाऊंगी। आप सब लोगों की रिक्वेस्ट पूरी करने की भी कोशिश करूंगी।